व्यवस्था से जुड़ा हुआ है
Allahabad high court bar association के 150वें स्थापना दिवस समारोह में शामिल होने Prayagraj पहुँचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दो दिवसीय आयोजित कार्यक्रम का उद्घाटन किया।
बार एसोसिएशन की तरफ से बलून और विजन एक है जिसे माननीय मुख्य अतिथि महोदय के कर कमलों से बलून उड़ाए जाएंगे और जो कि आज़ादी और उसको इंगित करते हैं।
मुख्यमंत्री ने Allahabad high court bar association के 150 वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर बधाई देते हुए कहा कि भारत का पहला गुरुकुल यहीं पर स्थापित हुआ था और Prayagraj हमारा न्याय का पवित्र मंदिर भी है। उन्होंने कहा कि वास्तव में यह अधिवक्ता कुंभ ही है। उत्तर प्रदेश का प्रत्येक नागरिक अपनी न्याय की अभिलाषा में Prayagraj की इस धरती में आता है। बार और बेंच के बेहतर समन्वय कार्यक्रम को बार एसोसिएशन के माध्यम से देख रहा हूं। ये हम सबका सौभाग्य है कि Prayagraj की धरती हम सब के लिए प्राचीन काल से ही प्रेरणा की धरती रही है। ये धर्म की धरती है तथा यहाँ से आध्यात्म की प्रेरणा होती है। देश के अंदर शिक्षा के एक प्रमुख केंद्र के रूप में Prayagraj का नाम आता है। यहाँ पर जब कोई व्यक्ति अपनों से पीड़ित होता है, प्रताड़ित होता है, जीवन की हर प्रकार की आस व विश्वास को खो देता है। बड़ी आशा भरी निगाहों से वे इस न्याय के मंदिर की ओर देखता है। कार्यक्रम के प्रारंभ में Allahabad high court bar association के अध्यक्ष राधाकांत ओझा ने मुख्यमंत्री का स्वागत करते हुए कहा कि यह धरा गंगा, यमुना, सरस्वती द्वारा सिंचित है और इस प्रांगण में न्याय की देवी का निवास है। उन्होंने Allahabad high court एवं Allahabad बार एसोसिएशन के गौरवशाली इतिहास के बारे में विस्तार से बताया। कहा कि Allahabad high court bar association न केवल भारतवर्ष बल्कि एशिया का सबसे बड़ा बार एसोसिएशन होने का गौरव प्राप्त कर चुका है। अपनी गौरवशाली परंपरा के साथ अनगिनत उपलब्धियों को संजोए हुए अनवरत आगे बढ़ रहा है। Allahabad high court bar association भविष्य की चुनौतियों को स्वीकार्य करने में पहले से अधिक सबल व सक्षम हुआ है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
उन्होंने कहा कि हम अपने वरिष्ठ अधिवक्ताओं के मार्गदर्शन में हम अपने युवा अधिवक्ताओं के हित को सुरक्षित व संरक्षित करने के साथ उच्च न्यायालय की गरिमा को अक्षुण्ण रखने के लिए सतत प्रयत्नशील है।
अब मैं प्रार्थना करूंगा श्री राधा व्यवस्था से जुड़ा हुआ है और उसके साथ है।
इस अवसर पर Allahabad उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति राजेश बिंदल ने Allahabad high court bar association के 150 वर्ष पूरा होने पर बधाई देते हुए कहा कि यह बहुत महत्वपूर्ण अवसर है।
बार एसोसिएशन की तरफ से बलून और vision एक है जिसे माननीय मुख्य अतिथि महोदय के कर कमलों से बलून उड़ाए जाएंगे और विजन जो कि आज़ादी और उसको इंगित करते हैं।
स्वतंत्रता आंदोलन सहित अन्य अवसरों पर अधिवक्ताओं के द्वारा बढ़ चढ़कर योगदान दिया गया है। उन्होंने कहा कि जूनियर अधिवक्ता सीनियर अधिवक्ताओं से सीख ले। Allahabad उच्च न्यायालय को आगे ले जाने में युवा अधिवक्ताओं की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। मामलों के निस्तारण में बार का बहुत ही सहयोग प्राप्त हुआ है। बेंच व बार मिलकर कार्य करें, जिससे Allahabad उच्च न्यायालय को और बुलंदियों पर ले जाया जा सके। उन्होंने कहा कि यहां पर अधिवक्ताओं के लिए बनाए जा रहे मल्टीलेवल पार्किंग और अधिवक्ता चेंबर का कार्य बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। इस कार्य में राज्य सरकार का सहयोग सराहनीय है। उन्होंने कहा कि अधीनस्थ न्यायालयों में मुकदमों का तेजी से निस्तारण किया गया है। यह उल्लेखनीय विषय है। बार एवं बेंच दोनों का कार्य जनता की सेवा करना ही है।
सभी लोग आपस में समन्वय बनाते हुए कार्य करें तथा इसे और ऊंचाई पर लेकर जाएं। कार्यक्रम के अंत में हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के महामंत्री सत्यधीर सिंह जादौन ने सभी अतिथियों का आभार व्यक्त किया। इस अवसर पर वरिष्ठ न्यायमूर्ति प्रीतिंकर दिवाकर, न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा व अन्य न्यायमूर्तिगणों के अलावा मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी, महाधिवक्ता अजय कुमार मिश्रा के अलावा काफी संख्या में अधिवक्तागण व वरिष्ठ पुलिस व प्रशासनिक अधिकारीगण उपस्थित रहे।